हेलो बच्चों, ये हमारी class 10th की history की बुक का फर्स्ट चैप्टर है, rise of nationalism in Europe. इस वीडियो में हम इस चैप्टर का सिर्फ एक पार्ट कवर करने वाले हैं, which is related to the French Revolution, France and the emergence of idea of nationalism in whole in the whole Europe. मतलब हम पूरे मतलब Europe में कैसे nationalism की फीलिंग स्टार्ट हुई, हम इस वीडियो में थोड़ा बहुत उससे रिलेटेड ही पढ़ने वाले हैं। तो अगर आपको पूरी वीडियो देख के समझ ना आए, एक बार में नहीं आएगा क्योंकि मुझे पता है history है, एक बार में नहीं समझ आती, तो आप इसी वीडियो को दूसरी बार देखें, I am damn sure आपको वीडियो समझ आ जाएगी। एंड अगर आप चाहते हैं कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर रखें, बिना स्किप करे पूरी वीडियो देखें। एंड प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एंड अगर आपके कोई सजेशंस हैं तो वो भी दे दें please in the comment section. And आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स से एंड ऑल और लोगों से शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी समझ आए। तो अब हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो स्टार्ट करने से पहले हम कुछ की पॉइंट्स पढ़ने चाहते हैं, कुछ की पॉइंट्स पढ़ लेना चाहिए जो कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो एग्ज़ाम के लिए भी तो पढ़ना है, सिर्फ समझना भी है और एग्ज़ाम के लिए भी पढ़ना है। तो एग्ज़ाम में जो ये जो की पॉइंट्स है वो आ जाते हैं कभी कभार वन मार्क में। सबसे ज़्यादा कौन सा आता है? एलिगरी। तो हम सबको पढ़ेंगे, लेकिन एलिगरी का आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना क्योंकि वो एग्ज़ाम में आ सकता है। एब्सोल्यूटिस्ट क्या होता है? It refers to the form of monarchical government that was centralized, militarized and repressive. मतलब ये वो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है जहाँ जो मतलब जो मोनार्की रूल होता है ना, जहाँ पे किंग रूल करता है, वो कि एब्सोल्यूटिस्ट वही होते हैं जो मतलब लोगों की बात नहीं सुनते, अपनी अपनी चलाते हैं हर जगह और बहुत ज़्यादा रिप्रेस करते हैं लोगों को। तो एब्सोल्यूटिस्ट रूल वो होता है। अब कंजर्वेटिज्म, कंजर्वेटिज्म क्या है? A political philosophy that stress the importance of traditions, established institutes and customs and don't prefer quick changes in the society. मतलब ये क्या होता है कंजर्वेटिज्म? कंजर्वेटिज्म में किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करते हैं कि हमारे जो ट्रेडिशंस हैं, जो इस्टेब्लिश इंस्टीट्यूट्स हैं, जो कस्टम्स हैं, जो कल्चर है, उसमें कोई चेंज ना आए। जो पुरानी चीज़ें, जो पुरानी प्रथाएं चल रही हैं वही बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, और जो नई आज जो मतलब ये लोग ऐसे होते हैं जो नई चीज़ों को ना अडाप्ट नहीं करते, उनको ज़्यादा प्रेफर नहीं करते, उनको प्रेफरेंस देते ही नहीं है बिल्कुल। तो कंजर्वेटिज्म सिंपल यही है, जो पुरानी चीज़ों को ही प्रेफर करें और नई चीज़ों को प्रेफर ना करें, और नई मतलब चेंजेस जो आते हैं सोसाइटी में उनको ना देखें। थर्ड है हमारा फेमिनिस्ट। फेमिनिस्ट कौन होते हैं? Awareness of women's right and interest based on the belief of social, economical and political equality of the gender. मतलब ये वो लोग होते हैं जो मेंस और वुमेंस की इक्वालिटी के लिए फाइट करते हैं। मतलब वुमेंस को भी वही राइट मिलना चाहिए जो मेंस को मिल रहा है, जैसे कि in the field of social, economical and political. Politics में भी उनको उतना ही राइट मिलना चाहिए, इकोनॉमी में उनको उतना राइट मिलना चाहिए, सोशली उनको उतना राइट मिलना चाहिए जो मेंस के पास है वही वुमेंस के पास हो, कोई जेंडर डिस्क्रिमिनेशन ना हो, वुमेंस को मतलब पूरे राइट्स दिए जाएं, वो होते हैं फेमिनिस्ट। ठीक है।
एलेगरी क्या होती है? एलेगरी मतलब ये सिंपल है, मतलब एक जैसे हमारे इंडिया में देखो ऐसे बोलते हैं ना भारत माता है ना, उसकी पोर्ट्रेट बना लेते हैं, पिक्चर्स बना लेते हैं, मॉडल, स्टैचूज, तो एलेगरी वही होता है। मतलब एक हमने किसी को फीम, एक हमने किसी को ना अपना स्टैचू मान लिया, हमने एक इमेजिन कर लिया है एक चीज़ को कि वो हमारी इन इन फीलिंग्स को शो करेगी। फीलिंग्स कैसी फीलिंग्स शो करेगी, जैसे freedom, liberty, envy, greed, instance, जो भी फीलिंग्स है वो एक एलगरी शो करती है, हमने उसको मतलब मान लिया है। मतलब ऐसा कोई रियल में नहीं होता, बस हम उसे एज ए इमेजिनेशन मान के चलते हैं। तो अब हम सबसे पहले पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन। तो आप अपनी बुक में भी देखेंगे तो उसमें सबसे पहले पेज पे आपको चैप्टर के यही ये वाली पिक्चर मिलेगी। देखिए आप थोड़ा ध्यान से इसको, ठीक है, ये वाली पिक्चर आपको वहाँ पे देखने की मिलेगी। अब पेपर में कई बार ये आ जाता है कि ये पिक्चर बनाई किसने है, तो बनाई किसने है, फ्रेडरिक सोरियो। एंड पेपर में ये भी कई बार आ जाता है कि फ्रेडरिक सोरियो है कौन, तो आपको ये ना याद रखना है कि फ्रेडरिक सोरियो एक मतलब आर्टिस्ट था, ठीक है, जिसने ये पिक्चर बनाई थी। अम, पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। In 1848 Frederic Sorrieu, a French artist, prepared a series of four prints visualising his dream of a world made up of democratic and social republics as he called them. ठीक है, उसने ये पिक्चर बनाई थी 1848 में और वो उसने अपना ड्रीम शो किया था इसमें, जो कि था डेमोक्रेसी हो और सोशल रिपब्लिक्स हो, मतलब लिबर्टी वगैरह हो, ये सब उसने उस पिक्चर में शो किया था। ठीक है, याद रखना है 1848 में बनाई, बनाई किसने, फ्रेडरिक सोरियो ने। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, french revolution. तो अब हम आगे पढ़ेंगे french revolution. French revolution शुरू कब हुआ? 1789 में। याद रखना है शुरू कब हुआ, 1789 में। इसके पहले क्या था? मोनार्कियल रोल, मोनार्कियल रूल था, लुइस 16 रहा वहाँ पे, वो रूल करता था France में और वही मतलब सारा एडमिनिस्ट्रेशन चलाता था और बहुत सारी चीज़ें थी मोनार्कियल रूल में, तो आपको पता ही है क्या होता है। ठीक है, और फिर क्या हुआ, लोग परेशान हो गए लुइस 16 से। फिर उन्होंने क्या सोचा, अब हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जैसे हम लुइस 16 को हटा दें। तो वहाँ पे क्या स्टार्ट हुआ, एक french revolution स्टार्ट हुआ, विच स्टार्ट कब हुआ, 1789 में शुरू हुआ। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं कि हुआ क्या। French revolution and the idea of nation. अब नेशन क्या होता है? नेशन होता है एक कंट्री, मतलब एक कंट्री, जैसे हमारा एक नेशन है, इंडिया जैसे एक नेशन है। ठीक है, और नेशन होता क्या है, जिसका कॉमन कल्चर होता है, कॉमन ट्रेडिशन होता है, कॉमन लैंग्वेज होता है, यही नेशन होता है। ठीक है, कुछ बड़ी बात नहीं है इसमें। आप पढ़ते हैं क्या लिखा है, starting of nationalism was from the French revolution in 1789। मतलब पूरे Europe में सबसे पहले nationalism शुरू कहाँ हुआ? सबसे पहले nationalism शुरू हुआ था french revolution से शुरू हुआ था nationalism की फीलिंग। अब क्या होता है, nationalism होता क्या है, यू नो यही क्वेश्चन आएगा कि nationalism होता क्या है, चैप्टर का नाम ही है द rise of nationalism. तो nationalism होता क्या है, तो कुछ नहीं है, बहुत ईजी है। nationalism है कि आप अपनी फीलिंग के लिए, आप मतलब आप अपनी कंट्री के लिए क्या फील करते हो, आप अपनी कंट्री के लिए कितना लॉयल हो, आप अपने नेशन के लिए कितना लॉयल हो, नेशन के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, नेशन की आपकी तरफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, यही सब होता है हमारे अंदर जो हमारे नेशन के लिए जितनी भी फीलिंग्स है उसे हम nationalism कहते हैं। जैसे नो देशभक्ति, तो वही nationalism है, ठीक है। France was a full fledged territorial state in 1789, मतलब यहाँ पे 9 नहीं लिखा है पर यहाँ पे 1789 होगा, ठीक है। Under the rule of absolute, absolute monarch, मतलब मैंने पहले ही बताया था एब्सोल्यूट क्या, एब्सोल्यूटिस्ट क्या होते हैं, तो वही यहाँ पे लिखा है एब्सोल्यूटिस्ट मोनार्क, जो मतलब कंट्री के पीपल को, सिटीजन्स को रिप्रेस कर देते हैं, रिप्रेस करते हैं, उनकी बात नहीं सुनते, अपनी अपनी ही चलाते हैं बस। तो वही, वही सब सीन था वहाँ पे 1789 के पहले का, ठीक है। During French Revolution, the sovereignty transfer from the monarchy to the citizens of France. Sovereignty जो थी, जो मतलब फ्रीडम, राइट्स एंड ऑल जो भी था, वो मोनार्की से लेकर और उन्होंने सिटीजन्स को ट्रांसफ़र कर दिया। और इसने क्या कहा, it proclaimed that it was the people who would constitute the nation and its destiny. People जो सिटीजन्स है ना, वही अब अपने नेशन को चलाएँगे, वही अपने नेशन की डेस्टिनी बिल्ड करेंगे, अब कोई मोनार्कियल रूल नहीं होगा। french revolution के बाद डेमोक्रेटिक हो गया था पूरा France, ठीक है। France वाले बड़े खुश थे, तो उन्होंने एक nationalism की फीलिंग को लाने के लिए पता क्या क्या किया, देखते हैं। Idea of fatherland and citizens, जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है, उन्होंने अपने सिटीजन्स को राइट्स दिए, पावर दिए और डेस्टिनी बिल्ड करने के लिए अपने नेशन की, तो वही लिखा आइडिया ऑफ सिटीजन्स, ठीक है। अब फादरलैंड क्या है, जैसे हमारे यहाँ पे मदरलैंड है, हमारी मदर इंडिया, वैसे ही वहाँ पर है फादरलैंड, ठीक है, आइडिया ऑफ फादरलैंड। तो सेकेंड पॉइंट पढ़ते हैं, new national symbols. National symbols लगा दिए, जैसे हमारे France का ये एक सिंबल है, France की कुछ चीज़ों का सिंबल्स लगा दिए। नेशनल लैंग्वेज, वहाँ पे क्या करा उन्होंने, नेशनल लैंग्वेज बना दी विच वाज French. जैसे इंडिया में है ना हमारी, लेकिन इंडिया में नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। इंडिया में है official language India, Hindi and English, ठीक है। आ, वहाँ पे लेकिन नेशनल लैंग्वेज है विच इज़ French. वहाँ पे और क्या किया उन्होंने, फोर्थ पॉइंट है हमारा नेशनल फ्लैग। फ्लैग्स जैसे ट्राई कलर फ्लैग्स हमारा इंडिया का है, वैसे उनका भी एक फ्लैग है जो हमने पिछली स्लाइड में पढ़ा है, जैसे यू कैन सी दिस, मतलब ये फ्लैग है उनका, ठीक है। आ, तो नेक्स्ट क्या है, इंटरनल कस्टम ड्यूटीज़ वर मतलब कंट्री के अंदर ही जो कस्टम ड्यूटीज़ होती थी ना, उनको उन्होंने अबॉलिश कर दिया, मतलब और uniform system of weight and measures, मतलब एक, एक ऐसा होता है ना, करेंसी सेम कर दी, सिमिलर करेंसी, जैसे पूरे इंडिया में रुपी यूज़ हो रहा है, पूरे यू, पूरे मतलब ऑस्ट्रेलिया में डॉलर यूज़ हो रहा है, यूएस में डॉलर यूज़ हो रहा है, ये सब। वैसे उन्होंने एक वेट और मेश, वेट और मनी के लिए सिमिलर चीज़ें, मतलब यूनिफॉर्म सिस्टम अपना लिया, ठीक है।
यूनिफॉर्म लॉज फॉर ऑल मतलब सबके लिए कानून एक समान है, कानून किसी के आगे नहीं झुकेगा। मतलब अगर कोई पन मतलब अगर कोई पनिशेबल है, कोई गिल्टी है तो उसको वो आ, उसको सज़ा मिलेगी। ऐसा नहीं कि वो प्रिविलेज्ड है या कुछ ऐसा है तो उसे सज़ा नहीं मिलेगी, ठीक है। और क्या किया उन्होंने, न्यू हाइमन्स कंपोज करे, oaths taken, a oaths were taken. तो क्या होता है ये ओथ टेकन, मतलब ओथ्स ली उन्होंने अपने कंट्री के लिए, मतलब अपने कंट्री के टुवर्ड उन्होंने बहुत सारी ओथ्स ली, ठीक है। शपथ होता है ओथ मतलब, ठीक है। और हाइमन्स क्या होता है, हाइमन्स मतलब न्यू हाइमन्स मतलब सॉन्ग्स, जैसे national songs, national anthems and यही सारी चीज़ें कंपोज करी, जैसे इंडिया में भी है वैसे ही वहाँ पर है और ऐसे ही डिफरेंट कंट्रीज़ का होता है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। The French revolutionaries decided to spread the idea of nationalism to the whole Europe so that they can become a nation. अब ये लोग तो एक सिंगल यूनाइटेड नेशन बन चुके थे फ्रा, France वाले, ठीक है। उन्होंने क्या सोचा, अब जब हम कर रहे हैं तो बाकियों को भी प्रमोट करते हैं, बाकियों के सामने भी प्रमोट करते हैं। उन्होंने क्या करा कि वो चाहते थे कि अब यही nationalism की फीलिंग, यही french revolution का आइडिया वो पूरे Europe में जाके फैलाएं ताकि उनके अंदर भी एक nationalism की फीलिंग डेवलप हो। French reached different cities of Europe. Students and other members of educated middle class began setting up Jacobin Club. आपने जैकोबिन क्लब के बारे में पढ़ा है, वो नाइन्थ क्लास में पढ़ा है, ठीक है। और middle class class middle class जो एजुकेटेड मिडिल क्लास थी ये वाले लोग, वो उनके बारे में भी आप लोग पढ़ चुके हैं, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। उन लोगों ने क्या करा, जो एजुकेटेड मिडिल क्लास थे उन्होंने डिफरेंट मतलब पूरे Europe में डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में जैकोबिन क्लब फॉर्म करने लग गए, ठीक है, ताकि वो अपने इस आइडिया को बढ़ा सकें इधर उधर। जो आर्मीज थी उन्होंने भी यही कहा कि हम जाके पूरे Europe में इस आइडिया को फैलाएंगे, ठीक है। अब जब पूरा France जो खुशी मना रहा था कि अब हम डेमोक्रेटिक हो चुके हैं, अब हमारे यहाँ ये है वो है, सब खुश थे, तभी कौन आता है, napolean आ जाता है। राइज ऑफ napoleon. Napoleon कब आता है, 1799 में France में napolean आ जाता है। अब वो जाता कब है, मतलब उसका रूल रहता कब है, 1799 से 1815 तक वो रहता है, ठीक है। 1799 से 1815 तक वो रहता है। Rise of Napoleon empire and empire war पढ़ते हैं क्या है। राइज ऑफ napoleon आता कब है, 1799, डेट याद रखनी है। Within the wide swath of territory that came under his control, Napoleon, यहाँ पे ऑल्सो लिखा है, ये देखिए यहाँ पे ऑल्सो है, attacked France and captured it and no doubt he destroyed democracy in France. मतलब वो उसके, उसके अंडर में ना उस टाइम पे बहुत ज़्यादा मतलब Europe का बहुत सारा एरिया आ चुका था, ठीक है, उसने बहुत सारे एरिया कैप्चर कर लिया था। अब वो आया कहाँ पे, France में कैप्चर करने, ठीक है, France में कैप्चर करने आया तो और उसने कैप्चर कर भी लिया। और कैप्चर करने के बाद क्या हुआ, France जो था अब कोई अब अब डेमोक्रेटिक नहीं था, मतलब वहाँ की डेमोक्रेसी छिन चुकी थी, वहाँ पे वापस मोनार्कियल रूल आ चुका था क्योंकि napolean ने कैप्चर कर लिया था।
But on the other hand, मतलब जब मतलब डेमोक्रेसी से मोनार्की आ गया तो वो कोई अच्छी बात तो है नहीं, लोग तो दुखी हो गए कि ये क्या हो गया, हम अच्छा खासा रह रहे थे, अब क्या हो गया, अब वापस मोनार्कियल आ गया, वापस ये सब है। But on the other hand he even did some revolutionary principle in order to make the whole, यहाँ पे होल है, ठीक है, ये थोड़ी टाइपिंग एरर है वरना ठीक है बाकी सब, whole system more rationalised and efficient. उसने क्या करा, मतलब उस आया तो मोनार्की लाया तो डेमोक्रेसी ख़त्म करी तो, लेकिन उसने कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स ले आया ना जो कि आगे बहुत काम आने वाले थे, जो कि बहुत अच्छे थे, लोगों के फ़ायदे के लिए थे। और वो प्रिंसिपल्स क्या थे, क्या थे हम उसको पढ़ेंगे। Civil code of 1804, उसे बोला जाता था civil code of 1804, ठीक है, as also known as Napoleon code, ठीक है। अब इसको हम आगे वाली स्लाइड में पढ़ते हैं। Napoleon code of 1804। अब Napoleon code of 1804 था क्या, 1804 में बना था, तो सिंपली इसका नाम रख दिया Napoleon code of 1804, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट, और privileged based on birth and caste were abolished. मतलब जितनी भी प्रिविलेजेस आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, जितनी भी प्रिविलेजेस मिलती थी ना बाय बर्थ अपर कास्ट को आ, और कास्ट बेसिस पे जो भी था वो सब उसने ख़त्म कर दिया कि भाई अब जो था ना ये इस तुम्हें प्रिविलेज मिल रहा था ये करने का वो करने का रिप्रेस करने का लोग, अब तुमसे वो छीन लिया जाता है। इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इक्वालिटी, जब प्रिविलेजेस छिन गई तो ऑब्वियसली है, ऑब्वियस ही है कि भाई अब सबको इक्वालिटी मिल गई, प्रिविलेज छिन चुकी है तो इक्वालिटी आ गई। Secure the right to property to all. पहले क्या होता था, सबको प्रॉपर्टी रखना भी अलाउड नहीं था, कोई रख भी नहीं सकता था। पहली बात तो पैसे नहीं होते, तो दूसरी बार रखने भी नहीं देते। उसने क्या कर दिया कि अब प्रॉपर्टी सब रख सकते हैं भाई, ऐसा कर दिया। Simplification of administrative division, administrative जो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन था ना उसमें बहुत अच्छे से डिवीजन कर दिया, उसमें बहुत अच्छे रूल्स और रेगुलेशंस ले आया। Abolish feudal system and freed peasants from serfdom and manorial dues. मतलब उसने क्या करा, जो पीजेंट्स थे ना, बड़े बड़े लोग पीजेंट्स को अपने अंडर रख लेते थे और अपने अंडर काम करवाते थे और उनसे पैसे वैसे लेते थे, मतलब ड्यूज़ लेते थे, अपना इंटरेस्ट लेते थे और ये वो, उसने क्या करा, उन सारे पीजेंट्स को छुटकारा दिला दिया उन सारे माइनोरियल ड्यूज़ से, उनके जो उधार थे, उनको जो मतलब काम कराया जाता था इतना ज़्यादा अपने अंडर रखा जाता, उन्होंने पीजेंट्स को ना उन सबसे फ्री करा दिया। In two towns guild restrictions were remove. Guild restrictions क्या वही मतलब होता है ना टैक्सेस एंड ऑल, और फिर नहीं आने देते जाने देते, वही सब उसने रिमूव करा दिया, एबॉलिश हो गया वहाँ पे। Transport and communication system was improved. Transport और कम्युनिकेशन सिस्टम बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर दिए थे उसने। Peasant artisans worker new business joined the new found freedom. लोगों को बड़ा अच्छा लगा कि भाई कसम से इसने मोनार्की तो, ये मोनार्की तो ले आया, लेकिन इसने डेमोक्रेट ये मोनार्की तो ले आया, लेकिन इसने क्या करा, इसके साथ कुछ ऐसे लॉज भी लाया जो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आए। जैसे कि उसने मतलब जैसे मैंने बताया ना, फ्री पीजेंट्स को फ्री कर दिया एंड ऑल, तो इससे ना लोगों को बड़ा अच्छा लगा कि भाई कुछ अच्छा काम भी कर रहा है, बेशक से डेमोक्रेसी गई पर कुछ अच्छा काम तो कर ही रहा है। अब uniform law, standardise measure and common national currency, एक कॉमन नेशनल करेंसी जैसे यहाँ पे रुपी है, अब कहीं डॉलर है, कहीं कुछ है, कहीं कुछ है, वैसे एक ऐसा उसने बना दिया। और लॉज सबके लिए इक्वल है, कि ऐसा नहीं किसी को प्रिविलेज बेसिस पे छोड़ दिया जाए, नहीं, सबके लिए इक्वल है। तो लोगों को लगा अरे भाई ये तो अच्छा काम कर रहा है, बेशक से डेमोक्रेसी गई पर कुछ अच्छी चीज़ें तो आई यहाँ पर। लेकिन ये लोगों का गलत फहमी थी, ये कुछ ही टाइम बाद लोगों को पता चल गया कि वो बहुत गलत सोच रहे थे। Drawbacks क्या थे अब उसने, लेकिन अब लोगों को मैं बताती हूँ कि लोगों को पसंद क्यों नहीं आया और क्या नहीं आया napolean के रूल में। napolean ने क्या करा, there were increase in taxes, मतलब इंक्रीज इन टैक्सेस, तो उसने ना टैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। वो क्या चाहता था napolean कि वो पूरे Europe को कैप्चर कर लिया। भाई कैप्चर करना तो पैसा तो बहुत सारा चाहिए, तो पैसा चाहिए, पैसा कहाँ से आएगा, टैक्स से आएगा। तो उसने क्या करा, टैक्स ही बढ़ा दिया। Increase in censorship, increase in censorship, ठीक है। तो सेंसरशिप होता क्या, मतलब वो उसने क्या करा, जो वो लोग होते थे ना, मतलब जो प्रेस रिपोर्टर्स टाइप होते थे, जो एक दूसरे के खिलाफ पब्लिश करते थे, गवर्नमेंट के लिए पब्लिश करते थे, उनने क्या किया, कोई उसके अगेंस्ट पब्लिश ही नहीं कर सकता, कुछ अगेंस्ट में नहीं, उनके फेवर में जो करना है करो, पर उनके अगेंस्ट में कुछ ऐसा गंदा वंदा पब्लिश नहीं करना है कि उन्होंने ये गलत करा, ये ऐसा वैसा कुछ पब्लिश नहीं करना है। People were forced to join army. People को क्या करा, मतलब बहुत सारे लोगों को उसने कहा कि तुम अब आर्मी ज्वाइन करो। जो लोग दिखता था उसको कहता था आर्मी ज्वाइन करो, आर्मी ज्वाइन करो। ये थोड़े होता है कि मतलब किसी को नहीं करनी फिर भी ज़बरदस्ती कहता था आर्मी ज्वाइन करो। ऐसा वो क्यों कहता था, क्योंकि वो चाहता था ना कि वो पूरे Europe को कैप्चर कर ले। कैप्चर करना तो भाई आर्मी तो बहुत ज़्यादा चाहिए, पूरी भर भर के आर्मी चाहिए तभी जाके होगा। इस चक्कर में उसने क्या करा, आर्मी में रिक्रूटमेंट स्टार्ट कर दी। Advantages soon came to seem as disadvantages too, मतलब जो लोगों को लग रहा था कि napoleon के आने से कुछ एडवांटेज हुआ है, उन्हें बहुत अच्छा मतलब कुछ ऐसा मिला है एडवांटेजेस, लोगों को धीरे धीरे पता चल गया कि एडवांटेजेस कम और डिसएडवांटेजेस ज़्यादा है उनके लिए, ठीक है। अब इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको कोई सजेशन देना है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप उसको कमेंट सेक्शन में दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। And thank you and please wait for the next part also.